हेलो गाइस तो चलिए आज हम बनाते हैं बाज़ार वाली इमली की पल्प, वो भी घर में। तो सबसे पहले हम 100 ग्राम के करीब इमली ले लेंगे और उसमें 150 ग्राम के करीब पानी डालेंगे। इनको हम पाँच से छः घंटे तक के लिए इस तरीके से भिगो कर रख देंगे। जब ये फूल जाएँगे तो इनका पल्प हम निकाल लेंगे। तो देखिए, पाँच से छः घंटे हो गए हैं और इनका जो गूदा है बिल्कुल अच्छे से निकल गया है, पानी में एब्जॉर्ब हो गया है। अब हम इनको छन्नी की सहायता से छान लेंगे और इनका जो फाइबर यानी छिलका है उनको निकाल देंगे और इस तरीके से चम्मच से हिलाते हुए इनका सारा पल्प निकाल लेंगे। अब हम गैस पर एक पैन रखेंगे और उसमें सारे पल्प को डाल देंगे और फ्लेम को बिल्कुल नॉर्मल रखेंगे और इनको इस तरीके से लगातार चलाते रहेंगे जिससे इनमें छींटे जो पड़ते हैं वो ना पड़े। तो लगभग दस मिनट तक हम इनको इस तरीके से पकाएंगे जिससे इनका सारा पानी भाप के रूप में होकर उड़ जाए और ये बिल्कुल इनकी कंसिस्टेंसी ठीक हो जाए और ये क्वांटिटी में बिल्कुल आधे हो जाए। अब हम इनको लगातार चलाते रहेंगे। तो देखिए तैयार है हमारा इमली का पल्प। देखिए बिल्कुल थक्के की तरह गिर रहा है, इनकी फ्लोइंग कंसिस्टेंसी नहीं है। अब हम एक एयर टाइट कंटेनर में इनको भर कर रख देंगे। आप इनको एक से डेढ़ महीने तक के लिए रख सकते हैं फ्रिज में। तो लीजिए हमेशा का झंझट खत्म इमली को भिगोने का और उसके पल्प को निकालने का। तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, और लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिए। आप चाहे तो उस पर एक स्टिकर भी लगा सकते हैं जिससे किचन में बहुत ही आसानी होती है। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।